यह है गैलेक्सी Tab S9 FE। वैसे हकीकत में ये टैब S9 ही है, लेकिन इसमें कुछ फीचर्स कम किए गए हैं ताकि प्राइसेज कम रखी जा सके। लेकिन क्या ये इसके बावजूद भी खरीदने लायक है या नहीं, पता करेंगे आज की इस वीडियो में। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और मैं रिव्यू करता हूं टेक प्रोडक्ट्स इस चैनल पे। और अगर आप मेरे इस चैनल से पहले से जुड़े हुए तो आपको पता होगा कि मैं सैमसंग गैलेक्सी टैब लाइनअप का बहुत बड़ा फैन हूं, और स्पेसिफिकली एस पेन का, क्योंकि एस पेन इन टैबलेट्स के साथ कमाल का काम करता है। दोस्तों, काफी समय से सैमसंग की मिड रेंज टैबलेट लाइनअप में एक खाली जगह थी जिसको इस टैबलेट ने परफेक्टली भर दिया है। अगर आपको एक हाई एंड टैबलेट, बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर और सारे तामझाम चाहिए तो आप टैबलेट S9, S9 plus या फिर S9 ultra ले सकते हो। और अगर आपका दूसरी ओर बजट बहुत ही टाइट है तो आप गैलेक्सी टैब S6 Lite ले सकते हो, जो बजट में बहुत ही जोरदार टैबलेट है। लेकिन in the mid range pen tablet lineup Samsung का आता है Samsung Tab S9 FE, जो आता है 10.9 इंच साइज में, जिसका आज हम इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं। और इसी का दूसरा मॉडल आता है Samsung Galaxy Tab S9 FE Plus, जो आता है थोड़ी बड़ी 12.4 इंच स्क्रीन के साथ में। दोस्तों, सैमसंग अपनी टैबलेट्स की कुछ सीरीज में FE word काम में लेता है, जो कि उस सेम सीरीज के हाई एंड टैबलेट्स का लोअर वर्जन को दिखाते हैं, यानी बजट वर्जन को दिखाते हैं। FE का वैसे मतलब होता है fan edition. S9 FE series में दो ऑप्शन अवेलेबल मिलते हैं आपको। जो बेस वर्जन है वो है 10.9 इंच का टैबलेट, जो कि Amazon पे आज की डेट में आपको मिल जाएगा thirty four thousand nine hundred ninety nine rupees में। और वहीं पे 12.4 इंच का S9 FE plus Amazon पे अवेलेबल है forty three thousand nine hundred and ninety nine rupees की प्राइस पे। दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप जाके देखना चाहो तो देख सकते हो। और दोस्तों, अगर आप सोच रहे हो कि सैमसंग के इन टैबलेट्स पे आपको नोट्स लेने में और चित्रकारी करने में मजा आएगा, तो बिल्कुल हाँ, आप एकदम सही सोच रहे हो। दोस्तों, इन टैबलेट्स के डब्बे में आपको मिलेगा टैबलेट खुद और USB type C to type C cable, लेकिन चार्जर का जो पावर अडेप्टर है वो सैमसंग इनके साथ नहीं देती है, वो आपको अलग से लेना पड़ेगा। आईपैड जो है उसमें आपको चार्जर का पावर अडेप्टर साथ मिल जाता है, लेकिन एप्पल फ़ोनों में जब से चार्जर का पावर अडेप्टर देना बंद किया है, सैमसंग ने अपने हर चीज़ में पावर अडेप्टर देना बंद कर दिया है। और बाकी टैबलेट्स की तरह इस टैबलेट पे भी अगर आप कवर लगाना चाहते हो तो कवर तो आपको अलग से ही लेना पड़ेगा, कोई भी कंपनी साथ में देती नहीं है। दोस्तों, सैमसंग का ये टैबलेट कम प्राइस में आने के बावजूद भी एक प्रीमियम टैबलेट है। इसका बैक पैनल पूरा का पूरा एल्यूमिनियम से बना हुआ है। बहुत सारी कंपनियां प्लास्टिक का बैक पैनल देती है, लेकिन सैमसंग ने एल्यूमिनियम से बना हुआ बैक पैनल दिया, जो बहुत ही सॉलिड और प्रीमियम फील देता है। और अगर हम इस टैबलेट की डिस्प्ले की बात करें तो इसकी डिस्प्ले बहुत ज्यादा गुड लुकिंग डिस्प्ले है। हालांकि अगर तुलना मैं इसकी करूं S9 Ultra से तो भाई उससे थोड़ी सी तो डाउन है इसकी डिस्प्ले, क्योंकि प्राइस भी बहुत डाउन है। इसमें आपको IPS display मिलती है, जिसमें आपको two thousand three hundred and four into one thousand four 440 का रेजोल्यूशन मिलेगा और इसका एस्पेक्ट रेशियो जो है वो 16 बाई टेन का मिलता है। तो यूट्यूब वीडियो जिसमें आराम से चलती है, आईपैड का जो एस्पेक्ट रेशियो वो 16 बाई टेन का नहीं होता, तो उसमें थोड़ी सी जगह ऊपर नीचे ज़्यादा खाली बचती है। जब यूट्यूब वीडियो या कोई भी कंटेंट आप देखते हो इसमें उतनी जगह खाली नहीं बचेगी। और दोस्तों ये जो टैबलेट है सैमसंग का वो 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट पे काम करता है। एप्पल आईपैड इसी रेंज में आप लेने जाओगे तो वो 60 हर्ट्ज के मिलते हैं। एप्पल आईपैड में 90 हर्ट्ज नहीं मिलता, 60 हर्ट्ज ही अधिकतर में देखने को मिलेगा। और बहुत ज़्यादा आप लाख रुपए से ऊपर दोगे तब आपको 120 हर्ट्ज आईपैड में देखने को मिलेगा। और दोस्तों इस टैबलेट में आपको सैमसंग का एक्सिनोस 1380 प्रोसेसर दिया गया है, जो कि दो कॉन्फ़िगरेशन में अवेलेबल है। फर्स्ट जो कॉन्फ़िगरेशन है वो है सिक्स जी बी रैम, उसके साथ में आपको one twenty eight G B storage मिलेगा। दूसरा थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस देके आप एट जी बी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की स्टोरेज का ऑप्शन ले सकते हो। लेकिन बढ़िया बात यह है सैमसंग के टैबलेट में कि आपको एक्सटर्नल एस डी कार्ड डालने का ऑप्शन भी मिलता है, तो आप एक मेमोरी कार्ड डाल के अपनी स्टोरेज को एकदम सस्ते में बढ़ा भी सकते हो। एप्पल आईपैड में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आती है कि उनमें स्टोरेज बढ़ाने की सुविधा नहीं आती, जितना आपने लिया है आपको उतने ही स्टोरेज में काम चलाना पड़ता है। दोस्तों अगर मैं इस टैबलेट की परफॉर्मेंस की बात करूँ तो एकदम भारी भरकम गेम्स और भारी भरकम वीडियो एडिटिंग को अगर आप छोड़ दो तो इसका जो बड़ा भाई है एस नाइन अल्ट्रा, जो बहुत महंगा टैबलेट है, इसकी परफॉर्मेंस भी उसके बराबर ही देखने को मिलती है। एकदम लोड वाले काम जो हो गए जैसे भारी वीडियो एडिटिंग और बहुत ज़्यादा भारी गेम्स, उसमें इसको प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन हल्की वीडियो एडिटिंग और ठीक ठाक वाले गेम्स वो आराम से ये चला देता है। मतलब कि आप इसमें आराम से बिना किसी दिक्कत के नोट्स ले सकते हो, पीडीएफ पढ़ सकते हो, ड्राइंग कर सकते हो, ब्राउजिंग कर सकते हो, वीडियोस देख सकते हो, क्लासेस देख सकते हो। इसमें आपको किसी तरह की कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। तो अगर आप भारी भरकम वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, बहुत भारी गेम्स खेलना चाहते हो, तो फिर आपको एस नाइन अल्ट्रा वाला टैबलेट लेना चाहिए। और अगर आप ये काम नहीं करना चाहते, सिर्फ पढ़ाई करना चाहते हो, पीडीएफ पढ़ना चाहते हो, नोट्स लिखना चाहते हो, क्लासेस देखना चाहते हो, वीडियोस देखना चाहते हो, ब्राउजिंग करना चाहते हो, हल्की फुल्की वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, तो इस टैबलेट से आपका काम एकदम बढ़िया चल जाएगा। दोस्तों इस टैबलेट में आपको साइड बटन पे ही फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और इसके साथ में दो स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं। इसमें यूएसबी टाइप सी पोर्ट आपको मिलेगा जिससे आप डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, टैबलेट को चार्ज कर सकते हो। लेकिन इस टैबलेट के यूएसबी टाइप सी पोर्ट में आपको वीडियो आउट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यानी आप एक्सटर्नल मॉनिटर और कनेक्ट करना चाहो तो वो इसके टाइप सी से आप नहीं कर सकते। हालांकि ये काम बहुत कम लोग करते हैं, मैंने भी आज तक अपने टैबलेट से कभी एक्सटर्नल मॉनिटर को कनेक्ट करने के बारे में सोचा ही नहीं, क्योंकि मुझे कभी जरूरत पड़ी नहीं। और अगर हम बात करें स्मार्टफोन्स की तो उनमें सबसे बढ़िया कैमरा स्मार्टफोन के पीछे दिया जाता है, लेकिन इस टैबलेट में जो बेस्ट कैमरा है वो फ्रंट साइड में दिया गया है, जो कि सही भी है, क्योंकि टैबलेट को हम वीडियो कॉलिंग के लिए या फिर ऑनलाइन क्लासेस में अपना मुंह दिखाने के लिए काम में लेते हैं, तो फ्रंट कैमरा अच्छा होना चाहिए। तो इस टैबलेट में फ्रंट में जो कैमरा दिया गया है वो दिया गया ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, और इस टैबलेट के पीछे आपको देखने को मिलेगा एट मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा। और अगर आप थोड़े पैसे एक्स्ट्रा खर्च करके Tab S nine F E Plus tablet खरीदते हो तो उसमें पीछे आपको दो कैमरा मिलेंगे, लेकिन मेरे ख्याल से दो कैमरा के लिए वो खरीदना कोई भी दिमाग वाली बात नहीं होगी, क्योंकि टैबलेट में कैमरा कभी काम ही नहीं आते, मेरे तो बिल्कुल भी काम नहीं आते। और एक बहुत अच्छी बात मुझे लगी जो सैमसंग ने इस टैबलेट में दी है वो है वाटर रेजिस्टेंस। इतने बड़े टैबलेट में वाटर रेजिस्टेंस देना एक आम बात नहीं है, सैमसंग ने ये दी है तो ये बहुत बढ़िया बात है। अब दोस्तों बात करते हैं इस टैबलेट की जान एस पेन की। तो एस पेन जो है वो इस टैबलेट के साथ में आपको डब्बे में फ्री में मिलेगा, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा छह सात हजार रुपए काटने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप इस टैबलेट की जितनी भी प्राइस दे रहे हो उसमें सिक्स से सेवन थाउजेंड घटा के आप देखोगे तो वो रियल टैबलेट की प्राइस है, बाकी आपको एस पेन इसमें साथ मिल रहा है तो वो आपको फ्री मिल जाता है। एस पेन में मुझे सबसे अच्छी बात यह लगी कि एस पेन की टिप जो है उस पर कुछ रबर टाइप का सैमसंग देती है, जिससे कि जो ग्लास होता है टैबलेट का वो एकदम स्मूथ होता है, तो उस पर लिखते टाइम थोड़ा ड्रैग मिलता है, जिससे पेन बहुत ही स्मूथ चलता है और लिखने का एक्सपीरियंस एक अलग टाइप का एक बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस मिलता है जब आप नोट्स लेते हो या फिर ड्राइंग करते हो। और दोस्तों इसका एस पेन जो है वो एकदम स्मूथ काम करता है और एकदम एक्यूरेट काम करता है। टैबलेट की तरह एस पेन भी वाटर रेजिस्टेंट है। और अगर बात करूं मैं नोट्स लेने की, तो नोट्स लेने के लिए इस टैबलेट में आपको सैमसंग नोट्स की ऐप इनबिल्ट मिलेगी, आपको अलग से कोई ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। अलग से ऐप डाउनलोड करते हो उनके अलग पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन सैमसंग की जो ऐप है इसमें साथ मिलती है, फ्री मिलती है, और वो इतनी बढ़िया ऐप है कि आपको दूसरी कोई ऐप डाउनलोड ही नहीं करनी पड़ेगी नोट्स लेने के लिए। उसमें इतने एडवांस फीचर्स मिलते हैं और इतनी यूजर फ्रेंडली है कि आप उसके दीवाने हो जाओगे। अब दोस्तों बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की, आपको कौन सा टैबलेट जो है Notes Taking के लिए लेना चाहिए। तो अगर S6 Lite की मैं बात करूं, जो कि एकदम बेस्ट वर्जन का टैबलेट है सैमसंग का, जिसमें आप नोट्स ले सकते हो, वो बजट में बहुत बढ़िया ऑप्शन है, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। मैं खुद उसको काम में ले चुका हूं तीन चार साल और अभी भी मेरा एकदम बढ़िया चल रहा है, कोई भी दिक्कत उसमें मुझे नहीं आई है। लेकिन अगर आपके पास बजट ठीक है, आप थोड़ा बजट बढ़ा सकते हो, तो मैं आपको एडवाइस दूंगा कि आप S6 Lite की जगह S9 FE या फिर S9 FE Plus लीजिए, क्योंकि S6 Lite का प्रोसेसर जो है वो थोड़ा पुराना है। तो आगे तीन चार साल में अगर आप उसको रेगुलर अपडेट करवाते हो तो हो सकता है कि वो स्लो पड़ जाए, हो सकता है, मेरा वाला अभी तक नहीं पड़ा है, लेकिन ये पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है वो स्लो पड़ जाए। लेकिन S9 FE और S9 FE Plus में प्रोसेसर जो है वो नया प्रोसेसर है, तो ये चार पाँच छः सात साल अभी स्लो पड़ने वाला नहीं है। तो अगर आप बजट बढ़ा सकते हो तो आप ये टैबलेट लेना जरूर, और अगर आपका बजट टाइट है तो आप S6 Lite ले सकते हो। स्लो मेरा नहीं पड़ा है, मुझे काम में लेते तीन से चार साल हो चुके हैं, मेरा अभी तक स्लो नहीं पड़ा है, तो होपफुली आपका भी स्लो नहीं पड़ेगा। लेकिन आप अगर सेफ साइड रहना चाहते हो तो ये वाला टैबलेट लेना चाहो तो ये ले सकते हो, ये स्लो नहीं पड़ेगा क्योंकि इसमें नया प्रोसेसर दिया गया है। तो दोस्तों ये थी आज Samsung Galaxy Tab S9 FE की रिव्यू की वीडियो। होपफुली आपको सब कुछ समझ आया होगा, होपफुली आपकी मदद इस वीडियो से हुई होगी। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pandit Project को, क्योंकि मेरा प्रोजेक्ट है हर चीज़ का ट्रूएस्ट पॉसिबल रिव्यू करना, ताकि आपको आपके एक एक पैसे की ट्रू वैल्यू मिल सके। Thank you very much for watching the video. See you in the next video. जय सिया राम।